Hello friends, you're most welcome in our channel Tutorial Planet. First of all, I would like to suggest you to watch the explanation video of this chapter, Now the Leaves Are Falling Fast, W by W H Auden. इस Video में हम लोग समरी पढ़ेंगे। सबसे पहले आप वो एक्सप्लेनेशन वाला Video देख लें तो आपको क्वेश्चन आंसर भी बहुत जल्दी याद होंगे, ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे, राइटर के बारे में उसमें बताया गया है वो आपको समझ में आ जाएगा। और इस चैनल पर क्लास ट्वेल्थ के हर एक लेसन का ए मैरिज प्रपोजल बचा हुआ था, उसका भी मैंने एकदम अच्छे से एक्सप्लेनेशन करके मैंने बताया है। और जो स्टूडेंट कमेंट करते हैं वो बताते हैं कि सर ऐसा मुझे कहीं नहीं मिला ऐसा एक्सप्लेनेशन, तो आप लोग भी जाइए देखिए, ठीक है। चलिए हम लोग समरी इस चैप्टर का Now the Leaves Are Falling Fast, इसका समरी हम लोग पढ़ते हैं और समझते हैं, याद हो जाएगा। बस छोटा सा समरी है, आ, समझ में आ जाएगा। तो चलिए पढ़ते हैं। देखिए, Now the Leaves Are Falling Fast ये जो चैप्टर है is one of the finest lyric poet, ये सबसे बढ़िया लिरिक पोएम्स है। लिरिक पोएम का मतलब होता है ऐसा पोएम जो गीत के तर्ज पर हो। जैसे गीत होता है मिला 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 हुआ, लास्ट में जो मिल मिलता रहता है, उसी तरह से जिसको हम लोग राइमिंग वर्ड कहते हैं, राइम मिला मिला करके जो पोएम बनता है उसको लिरिक पोएम कहते हैं। तो ये जो पोएम है Now the Leaves Are Falling Fast, जैसे इसके लास्ट में फास्ट है, अगले लाइन के लास्ट अंत में होगा लास्ट, इस तरह से वो राइमिंग मिला मिला के पोएम बनाया गया है जो डब्ल्यू एच ऑडन के द्वारा लिखा गया है, which has been composed by the modern poet W H Auden, जो आधुनिक कवि modern poet W H Auden के द्वारा लिखा गया है। The title of this poem, इस पोएम का जो टाइटल है सजेस्ट अस, हमें सजेस्ट करता है about the death of human beings like the falling fast of leaves. जिस तरह Leaves जो है, पत्तियां जो है वो तेज़ी से गिरती हैं, तेज़ी से झर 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 जाती हैं, उसी तरह ये जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, ये जो ह्यूमन मतलब मानव जो समाज है, मानव मनुष्य जो है, उसकी डेथ भी उसी तरह जल्दी जल्दी हो जाती है। इसी के बारे में इस पोएम में बताया गया है। Human beings are going to their grave, जो मनुष्य है वो अपने ग्रेव में, अपने कब्र में चला जाता है वेरी फास्ट, बहुत जल्दी, due to suffering and diseases, बीमारी की वजह से और सफरिंग्स मतलब पीड़ा कष्ट की वजह से जल्द ही मर जाता है। इन दिस पोएम, इस कविता में the poet tries to expose, जो कवि हैं, पोएट हैं, वो एक्सपोज करने का कोशिश करते हैं, बताने का प्रयास करते हैं, the frustration and crisis in modern life. Modern life में, आधुनिक जीवन में, आजकल के जीवन में जो क्राइसिस है और जो फ्रस्ट्रेशन है, लोगों के अंदर जो तनाव है, जो जो गुस्सा है उसको दिखाते हैं। The poet says that all fake love to one another. Poet ये कहना चाहते हैं कि सभी एक दूसरे के प्रति फेक लव, मतलब झूठा प्यार एक दूसरे को लोग दिखाते हैं, सच्चा प्यार नहीं। द मैसेंजर ऑफ डेथ, जो मृत्यु के जो देवता हैं, वो is present to snatch the real delight of people. लोगों का जो रियल डिलाइट है, जो असली आनंद है, उसको स्नैच करने के लिए, उसको छीनने के लिए जो मृत्यु के देवता है, मैसेंजर ऑफ डेथ है, वो प्रेजेंट है, वो उपस्थित है, हमेशा अगल बगल में घिरे रहते हैं वो सबके <clears throat> कि कब किसका प्राण खींच लें, कब किसका, कब किसका जो खुशी है वो छीन लें। People who are alive today, जो लोग आज जिंदा हैं, will die tomorrow, वो कल मर जाएंगे। दिस एक्सप्रेशन, ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो भाव है, सजेस्ट दैट, बताता है कि human life is no better than death, कि मनुष्य की जो ज़िंदगी है वो मृत्यु से ज़्यादा बढ़िया नहीं है। The underlying idea in this poem, इस पोएम का जो अंडरलाइंग आइडिया है, जो मुख्य बात है, वो ये है, इज़ दैट कि डेथ इज़ सर्टेन, कि मृत्यु जो है वो निश्चित है। और जब मृत्यु निश्चित है तो किस बात का गम है, दुख किस बात का है, तकलीफ किस बात का है, खुशी किस बात की है। जियो, सफ़र के मज़े लो, मंजिल तो मौत है। इंस्टाग्राम पर रील्स वायरल है। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर सर्च फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। निशांत सर फेसबुक पर सर्च कीजिएगा तो मेरा पेज आएगा, उस पेज को फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। इंस्टाग्राम पर भी है। तो खैर, ज़िंदगी के सफ़र के मज़े लो, मंजिल तो मौत है। तो लाइफ, वो कहना चाहते हैं कि डेथ इज़ सर्टेन, मृत्यु जो है वो निश्चित है। लाइक ट्री, मनुष्य पेड़ की तरह, पेड़ की तरह man also has to meet his end some day, मनुष्य को भी कभी न कभी अपने एंड से, अपने अंत से जरूर मिलना होगा। जिस तरह उस पेड़ को, पेड़ की पत्ती को, जिस तरह कोई नई पत्ती निकलती है, कितनी हरी भरी, कितनी प्यारी लगती है वो कली जो निकलती है, उसी तरह फिर पल बढ़ता है, फलता है, फूलता है। उसी तरह एक इंसान जब बच्चा पैदा लेता है, कितना मासूम, कितना प्यारा रहता है वो। फिर वो बढ़ता है, उसके मन में पाप, क्लेश, कष्ट ये सब आते हैं, उसके जीवन, उसका जीवन कष्ट से भर जाता है, सुखी भी रहता है, लेकिन फिर वो धीरे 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 धीरे, जिस तरह पत्ती, एक छोटा सा पत्ती जब वो निकलता है किसी तने से और वो बड़ा होकर के सूख के गिर जाता है, झड़ जाता है, उसी तरह इंसान भी, बच्चा जो है जन्म लेता है और फिर धीरे धीरे जवान होता है, फिर धीरे धीरे बूढ़ा होता है और मर जाता है उसी पत्ती की तरह। तो हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, लाइफ को एंजॉय करके जीना चाहिए। तो ये चैप्टर है now the leaves are falling fast, जो लिखा है डब्ल्यू एच ऑडेन ने। मैंने पहले ही बोल दिया, हर एक चैप्टर का एक्सप्लेनेशन बना हुआ है और ये जो Video है ये मैं अपलोड करूँगा उस प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस प्लेलिस्ट में आप लोग जाएंगे तो आपको हर एक चैप्टर का समरी मिल जाएगा और जिस चैप्टर का समरी नहीं है उस चैप्टर का समरी बहुत जल्द अपलोड हो जाएगा। ठीक है, वीवीआई समरी है ये आर्ट्स वालों के लिए और कॉमर्स वालों के लिए भी, वो लोग ज़रूर याद करें उसको। सबके लिए समरी मैं मैंने एक पीडीएफ दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लें और उसमें बहुत सारा पीडीएफ मैं देता रहता हूँ स्टूडेंट की तैयारी के लिए, तो वो भी आप वहाँ से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बाबा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारा चैनल सबसे पहले आप तक पहुंचे, और वीडियो को लाइक करके कमेंट भी कीजिएगा कि कैसा लगा ये आपको समरी। ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, सपोर्ट कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.